हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Railway Paramedical Bharti 2021 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, रेलवे के अंतर्गत पैरामेडिकल स्टाफ के लिए भर्ती निकली है। यहाँ पर ऑल इंडिया के लिए वैकेंसीज है, मेल फीमेल बहुत कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कम से कम दसवीं पास या बारहवीं पास या आईटीआई का होना ज़रूरी है। दोस्तों अगर बात की जाए सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, आपका सिलेक्शन बिना किसी एग्जाम सीधा इंटरव्यू के आधार पर होने वाला है। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी जमा नहीं करानी होगी। आप इस भर्ती के लिए बिना किसी एप्लीकेशन फ़ी के अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगर आप भी इस भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है, आपको यहाँ पर कितनी सैलरी मिलने वाली है, सिलेक्शन आपका किस बेस पर होगा, आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि कंप्लीट डिटेल्स आगे इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसके द्वारा मैं आपको इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। यह भर्ती नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे के अंतर्गत निकली है। अप्लाई करने के लिए पोस्ट है पैरामेडिकल स्टाफ। जी हाँ दोस्तों, पैरामेडिकल स्टाफ के लिए यह भर्ती निकली है। बात कर लेते हैं कि किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज है। यहाँ पर नर्स के लिए छः, लैब टेक्नीशियन के लिए दो, हॉस्पिटल अटेंडेंट या आया के लिए छः वैकेंसीज और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एक वैकेंसी है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। आप इस भर्ती के लिए व्हाट्सएप के थ्रू या मेल के द्वारा या फिर गूगल फॉर्म के द्वारा अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने का प्रोसेस आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा रखा है। गूगल फॉर्म आप इस लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा रखा है। ईमेल एड्रेस भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा रखा है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में क्या एलिजिबिलिटी होना ज़रूरी है, एज लिमिट आपकी क्या होनी ज़रूरी है और सैलरी आपको यहाँ पर कितनी मिलने वाली है। सबसे पहले बात आती है नर्सिंग स्टाफ के लिए। इस पोस्ट के लिए छः वैकेंसी है। अप्लाई करने के लिए सर्टिफिकेट एज रजिस्टर्ड नर्स और मिडवाइफ का तीन साल का कोर्स कंप्लीट होना ज़रूरी है। बीस से चालीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा दी जाएगी चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ। बढ़ते हैं आगे की ओर, जान लेते हैं हॉस्पिटल अटेंडेंट पोस्ट के बारे में। इस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई करने के लिए दसवीं पास या फिर आईटीआई का होना ज़रूरी है।
अट्ठाईस से तैंतीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको मिलने वाली है अट्ठारह हज़ार रुपये per month. Data entry operator post के लिए इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए डिग्री साथ ही साथ टाइपिंग का होना जरूरी है। अट्ठाईस से तैंतीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको मिलने वाली है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ। लैब टेक्नीशियन के लिए इस पोस्ट पर बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के साथ साथ बारहवीं के साथ साथ डीएमएलटी का डिप्लोमा भी होना जरूरी है। उन्नीस से तैंतीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको मिलने वाली है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। जी हाँ दोस्तों, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी आवेदन शुल्क जमा नहीं कराना होगा। आप इस भर्ती के लिए बिना किसी आवेदन शुल्क के अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस आपको यहाँ पर भी प्रोवाइड करा रखा है, इसके आधार पर भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट है पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस तक ही आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन आपका ऑनलाइन इंटरव्यू के आधार पर होगा, यहाँ पर कोई भी एग्जाम नहीं होगा, केवल इंटरव्यू के आधार पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों ये थी इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी। अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूँ, वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगर आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हो। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं डेली बेसिस पर।